Welcome astrologers. आज हम बात करेंगे कंजक्शंस के बारे में। ग्रहों में जो yuti होती है, ये yuti को कैसे देखना है, कैसे सोचना है, कैसे जज करना है, इस बारे में छोटा सा डिस्कशन होगा। तो इस बारे में हमें चार परिस्थिति से गुजरना पड़ता है। पहला तो ये सिचुएशन आती है कुंडली में दो प्लेनेट, अगर उदाहरण के तौर पर ये ग्यारहवें भाव पर देखा जाए इलेवेंथ हाउस में, तो अगर दोनों की चाल उल्टी है, इनका मूवमेंट रिवर्स है, रिट्रोग्रेड की तरह, तो क्या परिस्थिति होगी। सबसे पहले तो हमें नौ के नौ प्लेनेट को समझना होगा। इनको दो ग्रुप में देखना होगा। पहला ग्रुप शनि का ग्रुप और एक ग्रुप सूर्य का। ये एक ग्रुप जो सूर्य का ग्रुप है, इसमें चंद्र, मंगल, गुरु और केतु शामिल है। और दूसरा ग्रुप जो बी ग्रुप है, शनि का ग्रुप, इसमें बुध, शुक्र और राहु शामिल है। तो जनरली ऐसे सोचना है कि दो, दो ग्रह अगर एक ही ग्रुप से हैं तो डिग्री से अगर ज्वाइनिंग मूड में है, मतलब एक दूसरे से नज़दीक आ रहे होते हैं तो अच्छा माना जाएगा। और एक दूसरे से सेपरेटिंग मूड में, मतलब अलग-अलग हो रहे हैं, तो ठीक नहीं होगा, मतलब वीकली गुड होगा ऐसा। और अलग, अगर अलग ग्रुप के एक एक प्लेनेट के बीच में, बीच में अगर ये conjunction होता है तो इनका नज़दीक आना ठीक नहीं होगा, दूर जाना ठीक होगा। तो ऐसे हमें डिग्रीकली अभ्यास करना चाहिए, अध्ययन करना चाहिए। ये जो पहली परिस्थिति है जिसमें अगर दोनों ग्रह उल्टा चल रहे हैं और कुछ डिस्टेंस है दोनों के बीच में, राशि एक भी हो सकती है, अलग भी हो सकती है, आप सब जानते हैं। तो ये राइट साइड में कुछ उदाहरण दिए हैं, समझ लीजिए ऊपर वाली जो पोजीशन पर रिट्रोग्रेड मंगल है और नीचे वाली पोजीशन में रिट्रोग्रेड गुरु है, तो ये अच्छा माना जाएगा। ऐसा करके ऊपर अगर गुरु है और नीचे मंगल है, दोनों रिट्रोग्रेड, तो ये वीकली गुड माना जाएगा, क्योंकि मंगल फास्ट चलता है और गुरु की स्पीड कम होती है, इसलिए डे बाय डे जैसे जैसे उम्र ढलती है ये वीक होता जाएगा, तो इसकी स्ट्रेंथ कम होती जाएगी। इसी तरह मंगल शनि दोनों रिट्रोग्रेड हैं और दोनों जा रहे हैं, तो मार्स तो क्या है, फास्ट, फास्टर प्लेनेट है शनि से, तो ये दोनों विरुद्ध ग्रुप के हैं और नज़दीक आ रहे हैं, तो ये अच्छा नहीं माना जाएगा, बैड है। ऐसे करके ये उदाहरण दिए हैं। दूसरी पोजीशन है कि ये दो प्लेनेट एक दूसरे के नज़दीक आ रहे होते हैं, तो इनके भी ये चार उदाहरण दिए हैं सिर्फ सोचने के, समझने के लिए। बाकी तो अपनी अपनी प्रैक्टिस है, अपना अपना एक्सपीरियंस है, अपनी सूझबूझ है। हर एक एस्ट्रोलॉजर को ऐसा सोचना चाहिए। और तीसरी पोजीशन ये है, दोनों सीधी चाल चल रहे हैं और आगे जा रहे हैं। आगे वाला अगर स्लोअर है तो जैसे जैसे उम्र ढलती है तो दोनों नज़दीक आएंगे, पीछे वाला अगर फास्टर है तो ऐसे करके हमें सोचना है। और लास्ट और फोर्थ सिचुएशन ये आती है जिनमें एक उल्टा चल रहा है नीचे और दूसरा जो ऊपर वाला है सीधी चाल है, तो ये सेपरेटिंग पोजीशन हो गई। तो ये सेपरेटिंग में ऐसे तीन चार उदाहरण दिए हैं। समझ लीजिए पहली पोजीशन में मून है जो सीधा और एकदम फास्टर है और उनके साथ थोड़ी डिग्री के बाद ही रिट्रोग्रेड गुरु बैठा है, तो ये गुड तो है लेकिन वीकली गुड है, मतलब ये डे बाय डे जैसे जैसे उम्र बढ़ती है इनकी इंटेंसिटी कम होती जाएगी। ऐसा करके हमें सोचना चाहिए। तो ये प्रैक्टिस वाली बात है और ये सिर्फ जनरल नॉलेज के लिए और परामर्श करने के, परामर्श नहीं, ये शेयरिंग करने के लिए ये वीडियो बनाया है। So thank you very much.